यह इतना रश्ष्ट क्यों है यहां पर? यहां रात को कतल हुआ है कतल? शाह साब तो ठीक है न? शाह साब? आप गालबन आलम शाह साब का पूछ रहे हैं? जी जी जिनका यह आस्तान है? जी उनको रात को किसी ने बड़ी बेदर्दी से कतल कर दी जा कतल लेकिन कैसे और क्यों? उनकी तो किसी के साथ दुश्मली में नहीं है यह तो तफ्तीश करने के बाद ही पता चला है वैसे आप लोग कैसे शाह जी को जानते है? जी हम काफी अर्ष्ट से जानते हैं इसलिए उनसे मिलने आये थे अच्छ अच्छ सर कुछ पता चला कि कतल किसने किया कोई सुराग वगारा मिला? कातल बहुत शातर लगता है कोई भी सुराग उसने नहीं चोड़ा लेकन वो यह नहीं जानता था कि सीसी टीवी कैमरा लगे हुए लेकन सीसी टीवी कैमरे में उटी वड़ा शखस नजर आया है जो रात को गर में दाहल हुआ है और शाजी को कतल करती है लेकिन कोई ऐसा क्यूं करेगा? उनकी तो किसी की साथ दुश्मनी भी नहीं यह भी आजकल दोस्त और दुश्मन का पता नहीं चलता प्रियर कातल हमारे हाथों से बच नहीं सके प्रियर कातल है चले मैं रुकिए जी से साज़त इदरा है आप अपना नाम और घर का पता लखवा दे तफ्तीश के लिए आपकी जरूरत पड़ेगी तो आपको बला ले दे मलिक शर्यार अली अजया ऐसे कब से जानते आप शाजी को? चयमास ऐसे आप तो कह रहते हम पराने जानने बाले हैं सर वो मेरी भादी और भाई अभी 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 में में काफी हर्चे से जानता हूं शाह से अच्छा, वैसे आप से हमें कोई इन्फार्मेशनी चाहिए होगी, तो हम आपको बला लेजा, ठीक है? जी, जी सर, अब हम जा सिटे हैं वैसे कैसे आप शाह जी को जानने वाले, आप उनका चेरा भी दी देखेंगे? वो मुझे एक बहुत जरूरी काम से है, मुझे बहाँ पहुंचना है, अभी आपकी इन्वेस्टिकेशनी चल रही है, हम बाद में आ जाएंगे जैसे आपकी मर्जी फौल झाल झाल जार जाल औह कि यह क्या तरहिका है पुझे तुम से ऐसी बत्तमीजी की उमीद नहीं थी अब ही क्या किया तुमने अब ही क्या किया तुमने अरी जिस तरह से तुमने शमा के साथ बत्तमीजी की शादी से इंकार किया वो कितनी हर्ट हुई होगी मैंने कुछ गलत नहीं काम में अभी तुमने कुछ गलत ही नहीं किया आखिर मैं पूछ सकती हूँ तुम्हारे इंकार के वज़ा मैं आपको बता चुका हूँ अच्छा सिर्फ यही वजा है तुम्हारे इंकार की अब कहना क्या चाहती है बताओं मैं तुम्हारी मां हूँ तुम्हें जनम नहीं दिया लेकिन तुम्हें बाला है, तुम्हारी रगरग से मैं वाकिफ हूँ क्या चल रहा है तुम्हारे दिल में? अब गला समझते हमें तो जो सही है वो मुझे बताओ छीक है, फिर तुम्हारी इस जादी से मुखाल्फत बेमानी है मैं अभी शमा से बात करती हूँ कि हमें इस रिष्टे से कोई इंकार नहीं जब मैंने एक बर मना कर दिया तो फिर आप समझ क्यों नहीं रही मुझे तुम्हारी बात समझ नहीं आरे आखिर तुम चाहते क्या हो मुझसे शहर यार की तकलीफ देखी नहीं जा रही और तुम्ही कोई परवा नहीं अच्छा फर्स करें कि मैं मान भी क्या तो क्या गेरेंटी है कि शहर यार भी शादी के लिए मानेगा मैं उसे मना लूगी तुम उसकी फिकर मत करो मैं आपको कैसे समझाओ उमी तो फिर मुझे खुल कर बताओ क्या बात है जो तुम्हारे दिल में खटक रही है तुम्हें तंग कर रही है आप जाना चाहती है ना तो पिर सुनिए आप ये चाहते थे ना कि मैं दूसरी शादी कर लू हाँ मैं दूसरी शादी करना चाहता हूँ ये तो बहुत खुशी की बात है लेकिन वो लड़की कौन है हादिया ये आप क्या कह रहे हाद मैं तुम्हे पसंद करता हूँ और तुम से शादी करना चाहता हूँ लेकिन आप ऐसा सोच भी कैसे सकते हैं इसमें सोचने हो ली कौनसी बात है? मझे लगा कि तुम भी मुझे पसुन करती हो आपको कोई खलत फेमी होगी तुम तुम स्कुन से मेरी बात तो सुना मुझे कुछ नहीं सुनना, नपसे शादी नहीं करूंगी मैं बात करते हूं शमा और हादिया से बस कर दे मामा, बस कर दे और बीबी को इस दुनिया से गए हुए दिन कितने हूँ कि आप मेरी शादी की बात कर रही है मैं तो समझता था कि आप लोग सिर्फ आर्जू से नफरत करते है लेकिन आज मुझे एसास हो रहे हैं कि आप लोगो मुझे से भी मुझे से भी महपत नहीं है आदिया प्लीज प्लीज मुझे से शादिय कर दो हम मुझे सिर्फ तनहा ही नहीं सही जाती वाँ, क्या बात है साना, तुम क्या है रास यह सब क्या हो गया? शाह साब का कदिया? आखिर कौन उनका क्तल कर सकता है भाभी? कहीं शाह साब को भी दोजीन है आप शाहिद भूल रही है कि पुलीस ने कहा था सेंसे टीव फूटिज में उन्होंने किसी शख्स को देखा थे हाँ, मुझे मैं बूली गई अब शाह साब इस किसम के इंसान तो नहीं थी मिरा मतलब है कि किसे कुछ चगड़ा, कोई लड़ाई थी नहीं शेर यार, आप तो एक रुहानी और बहुती नफीस इंसान थे काश तो मुन से मिल पाते पिना खेर उनका गदल किस ने किया और क्यों किया मुझे तो कुछ समझ में नहीं रहा है तो शाह साब भी नहीं रहे जो इसके किसी भी अमल का तो और निकाल सके अब हम क्या करेंगे शेर यार? मैं क्या कह सकता भाभी, मुझे वे कुछ समझ नहीं रहा वे एक सीरा घुनने तो दूसरा बलेच जहने शेर यार, तुमने पुलीस वाले से जोट क्यूं बोला अभी मैं पुलीस वालों को बहुत अची तरह से जानता हूं इंका काम सिर्फ और सिर्फ लों को तंक करना और अगर उन्हें पता चल जाए कि इनकी पास पैसे भी है तब तो बिलावजा उने केस में लाफस कर लिए पर तो बहुत समझ़दार इसे काम लिया तुम्हा पता मेरे तो हाथ-पाउं पूल रहते लेकिन तुमने जो अड्रेस और नंबर दिया उनको अगर उनोने हमें नहीं शेर यार अगर तुमारे भाई को पता चला तो एक नया तुमाशा शुरू हो जाएगा आप परिशान हो आप फिकर ना करें अगर वो अमारे कड़ तक पहुंच भी गए तो मैं सब सम्हाल होंगा भाईता की बात नहीं पहुंच जाएगा अगर बस आप अपको रिलाक्स रखेंगे अगर इस तरह परिशान शेरे के साथ घर जाएगी तो कोई भी आपसे सवाल कर लेगा क्या करूं शेर यार मुझे तो खुद भी एकीन नहीं आ रहा और वो साया हम उसका मुकाबला कैसे करेंगे शेर यार हम उसब की जान खत्रे में है जब अभी थेराने वाले आप प्रीज अपर जेरे से ये परिशानी अटा देंगे खामखा किसी कुछ शक हो जाएगा तुम हो ना मेरे साथ मेरे ली काफी ये रोहेल भाई और आदिया एक साथ ये हो क्यारा मैं भी बात करता हूँ रहा है नहीं शेर यार तुम कुछ नहीं कोगा नहीं भावी अब मुझसे ये सब बरदाश्ट नहीं हो रहा ये मेरा रोहेल का मामला और मैं नहीं चाहती कि मेरी वज़ा से तुम दोनों भाईयों में जगड़ा हो लेकिन ये भाई को आखर हो के आगे आपने हर कदम पर उनका साथ दिया आप जिसी वफा करने वाला साथ देने वाला उनको कहा मिलेगा आप जिसके साथ जितना मुखलिस होते हैं वो आपके मूपे उतनी जोर का दपड़ मारता है कि आपकी मुखलिसी भी हरान रह जाए पहले मुझे इन बातों पर यकीन नहीं आता था लेकिन अब आने लगा है भाई आज ये फैसला हो कर रहेगा कि आपक आखिर रुहेल को हुआ क्या है? मैं भी यही सोच रही थी कि रुहेल को हुआ क्या है? हादिया के बारे मैं कैसे सोच सकता हो? हाई आपा, ओर आपा मेरी पच्ची तो कवारी है और इन दोनों के उमर में परक कितना है? तुम फिकर ना करो मैं बात करूँगी रुहेल से आप बात करेंगी रुहेल जा अरे वो सुनता ही कब है किसी की किसी एक बात मैं आपको साफ साफ बता दू रहाता शेरियार के लिए तो मैं मान गई थी लेकिन रुहेल से मैं अपनी बेटी की शादी कभी नहीं करूगी अरे रुहेल को दूसरी शादी करनी है उसे हजारों लड़किया मिल जाएंगी लेकिन हमारी हादिया की शादी तो शहरियार से होगी बास अरे होना क्या है गुस्ता तो उसकी नाक पे धरा रहता है आप दोनों को क्या हो गए भावी ने आपके सारी बाते सुन ली तो तो क्या हुआ रुहेल के दूसरी शादी नहीं कर सकता खला आपके बास दिल नाम की चीज है या नहीं अब मैंने ऐसा भी क्या कह दिया अच्छा वही अब तुम दोनों जगडाना शुरू कर देना मुझे वैसे भी शेहरियार से जुरूरी बात करनी है क्या बात करनी है माँ प्लीज कोई ऐसी बात मत के जीवा जिससे मैं अपनी बर्दाश कुदा शेहर यार तुम कब तक अर्जो का सोख मनाते रोगे आपके लिए सोख होगा लेकिन मेरे लिए God का दुख मेरे सिंदकी है सुन रही हैं आप और आप हैं किसकी शादी करवाना चाहती है क्या आला आप सुन भी रही कहा हैं जो आप बोल रही हैं बिलकुल, भापा, आप बताते क्यों नहीं, आपके बेटों ने मेरी बेटी को फाल्तु माल समझावा है, जो यह मुझे जलील करते फिर रहे हैं? शेहर यार, मेरी बाद ठंडे दिमाग से सोचो, मैं चाती हूँ कि तुम्हारी शादी हादिया से हो जाए, मुझे तुम्हारा यह अकेला पन देखा नहीं जाता बेटा? बस कर दे मामा, बस कर दे! मेरे बीबी को इस दुनिया से गए हुए दिन कितनी हूँ, कि आप पर इशादी की बात कर रहे हैं? मैं तो समझता था कि आप लोग सिर्फ आर्जू से नफरत करते हैं, लिकिन आज मुझे एसास हो रहा है कि आप लोगो मुझे से भी मुझे से महापत नहीं है, आप जानती हैं आपकी इस बात मुझे कितना हर्ट की है? अरे ऐसा भी क्या गलत कह दिया आपाने? धाला, प्लीस, आपसे तो मैं बात ही नहीं करना चाहता और मैं ये भी नहीं चाहता कि मेरे मूझे कोई ऐसी बात निकले जिसका बात मुझे अफसूस हो और मामा, आज तो आपने ये बात कर ली, लेकिन आज के बाद अगर आपने मेरी शादी की बात की ना, तो मैं आपसे इतना दूर चला जाओंगा कि आप चाह कर भी मुझे देखनी पाएंगी. शेरिया. देख लिया आप है, एक आप हैं, जो उसका घर बसाना चाहती है, ये इजज़त है उसके दिल में आपकी. अच्छा शमा, मेरा दिल मत जलाओ. आपका दिल? अरे दिल तो मेरा जल रहा है, मेरी बेटी क्या फाल्तू है? मुझे कोई शौक नहीं है ऐसे लड़के से अपनी बेटी की शादी करने का. उसको समझता क्या है? अधिया, मुझे तमसे बात करनी है. लेकिन मुझे आपसे कोई बात में करनी है. क्यों? अब एकल तक तो मेरे साथ गुमने भे निकले तैयार थी. अब ऐसा क्या हो गया है? पहले की बात कुछ और थी. क्या मतलब? वो मैं आपको नहीं समझा सकती, आप प्लीज यहां से जाएं. क्यों? तुमने तो मुझे कहा था, कि सन्हा को आपके कोई फिकर नहीं है. वो आपके ज़रा भी ख्याल नहीं रखती. आपको कोई हमसफर चाहिए, कोई ज़रा आपका साथ दे, ज़रा आपके साथ रहे. हाँ, मैंने आपसे ऐसा कहा था, लेकिन इसका हरगिज यह मतलब नहीं है, कि वो हमसफर आप मुझे ही समझ ले? तो मुझे पसंद नहीं किरते हैं. मैं पहले भी बता चुकी है, बात पसंद ना पसंद की नहीं है. मैं अभी शादी नहीं करना चाहती है. हादिया, यह मेरे सवाल का जवाब नहीं है. तुम शादी नहीं करना चाहती है, यह मुझ से शादी नहीं करना चाहती है? रोहेल आप समझ नहीं रहे है अधिया प्लीज मुझे अपना लो हम मुझे इतना हाई नहीं सही जाती मुझे शादी कर लो मुझे अपना हमसुफर बना लो वाह क्या बात सना तुम बुरा लगा मेरा ना मैंने तुम दोनों के खुबसुरत बलक बरबाद जो कर दिया नहीं सना तुम गलत समझ रही हो मैं गलत समझ रही हूँ मैं तो हुए गलत जो आज तक ही ना समझ पाई Sanna compensation क्या क्या बोलेंगे क्या रे गास उने को अब बोलेंगे क्या आप है क्या आपके पास क्या नहीं किया मैंने आपके थλिए कहां कंथमी रह गय थी तुम हम पर शक कर रही हो तुम्ही रही हो रोहेल की ऑबी बीवी, मिया बीवी का रिष्टा तीन बातों से मजबूत होता है, पहली अतबार, दूसरी मुहबब, और तीसरे हैसास, और जिस रिष्टे में इन तीनों में सेख भी ना होना, वो रिष्टा खोकला हो जाता है, और हमारे रिष्टे में तो तीनों में से एग भी नहीं, सनाव, सनाव, सनाव मेरी पाती, खुदारा सिंदगी है मेरी, और आप ने तो तुमाशा बना के रख दिया मेरा, तुम बात को बढ़ा रही हो, मैं बात को बढ़ा रही हूँ, मैं, मैं बात को बढ़ा रही हूँ, बलकि यू कहिए मैं बात को खतम कर रही हूँ, क्यों आया आप मेरे पीछे, देखो तुम घलस समझ रही हो, मैं घलस समझ रही हूँ, महबत में जब बे तबार उट जाबा तो फिर कोई किस्दम खाए या जहर परकनी पड़ता मैंने और गुना कुछा मैं शायद हारदिया से महबत करने लगा महबत करना गुना नहीं महबत में पहग ज़ना गुना और यह जो कहते हैं न महबत मैं सब जायस है गलत कहते हैं मुहबत वो जायज है जिसमें पाकीज़गी हो और पाकीज़ा मुहबत सिर्फ मिया बीवी के रिष्टे में होती जना मैंने हमेशा तुम्हारा साथ दिया तो अब क्यों तरह छोड़ दिया गलत दी मैं हमेशा गलत दी मैं तो हमेशा तनाती इतनी मुहबत करने के बाद भी मुझे वफा नहीं मिली मैं तो आज भी तना हूँ सना और कहां जा रही हूँ आज के बाद मेरे और आपके रास्ते हैं लग बस इतनी दुआ देकर जा हूँ यह जा मेरो खुश्च सना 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 मेरी बात तो सुनो सना सना वो फौजी बता रही थी के सना अपना सारा समानबाद की अपने घर चली गई है वो मुझे बताय बगर कैसे जा सकती है अधलते रिष्टे मौसम अद्लौक दिखाई देन दे महसूस सबूर हो जाती है तुम जान बोच कर मेरे करेब हैं और जब मैं तुमारी बातों में उलज किया तुम इतनी असानी से अपना दामुन छड़ाना चाती हूँ साना कि इस घर से जाने में जितना मैं जिमेदार हूँ न उतनी ही जिमेदार तुम भी हो यार बाओ यार बाओ यार बाओ मैं जिमेदारistent यार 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 आजाना मेरे दिल जानिया मेरे आणिया दिवाना तेरा दिल हो गया मेरे जानिया कि आजान तेरा, दिल जानिया रहाँ चारा जानिया खिल जानिया एत वे जानिया ही आर बाओना है हादिया, बेटा नाश्ता लगा दिया? जी, पादिया नाश्ता लगा रही है. अच्छा लगा शेयर के आज तुम, हम अरसाद नाश्ता करोगे. बड़ी बात है, बड़ी बात है कि मसक्कम आपको मेरे होने ना होने का एसास तो हुआ. तुम कहना कह चाते हो. यही के आज आज आपको अपने भाई की महबत तो सितारी है. लेकिन क्या अपनी बीबी का जरा से भी ऐसास है, जिसने दिन रात आपके खिद्मत की, आपके घरवालों पर अपनी जान निचावर की. यही ऐसा भी क्या कर दिया है, रुहिल ने? आप तो चुपे रहें, ऐसे भी आप समझ नहीं पाएंगी. और कि दूसरों की जिन्दगी में आग लगाने से बेतर है कि आप अपनी जिन्दगी पर तफच्छ नहीं, आई समझ है? आपा, सुन रही है, यह किस तरह बात कर रहा है? अगर मुझे इसके गम का एसास नहीं होता तो… तो? तो क्या कर लेती हैं आप? और मेरा गम भी तो आपका दिया हुआ है ना? शेहर यार, क्या हो गया तुम्हे? तो आपको रोहल भाई से पुछना चाहिए कि क्या होगी आईने? किसे भूले बैठे हुए सना बाभी को? जरा सा भी हैसास नहीं कि वो किसान में, किसी को जरा सा भी हैसास है उनका कि वो… मैं जाए रही ती सना को बुलाने ही? कोई जरत नहीं तुम्हें जाने की और ना ही उन्हें बुलाने की और ना ही तुम्हारे बुलाने पर वो आएंगी, क्यों उनके दुख में इजाफा कर रही हो तुम, हाँ? शेहर यार, आप गलत समझ रहे हैं मुझे किसी को कुछ नहीं समझना, मैं खुछ जा रहा हूँ भाभी को बुलाने की नहीं रुकिम, मैं जाओंगी, ताकि यहां जो भी गलत फहमी हुए, उसे दूर कर सको कहा है सना, तुम उसको बुलाने गई थी वो चली गई है चली गई? क्या मतलब कहा चली गई? वो फौजिया बता रही थी कि सना अपना सारा समानबाद की अपने घर चली गई है वो मुझे बताय बगर कैसे जा सकती है अदलते रिश्टे मौसम अद्लोग दिखाई देन अदे महसूस सहूर हो जाते है तुम क्याना कह चाते हो आप अभी भी नहीं समझे यह समझना चाहते ही नहीं खेराब शायद समझभाएंगे भी नहीं क्योंके आप सिर्फ अपनी जात से प्यार करते है और जो खुद से महबबत करता है वो किसी और से क्या महबबत करेगा हाँ किसी से रिश्टा जरूर काइं कर लेते हैं लेकिन वो भी सिर्फ अपनी खुश्य और मतलब के बीचे और जब दिल चाता है उस रिश्टे को तोड़ देते हैं ये देखे बगएर ये जाने बगएर ये समझे बगएर कि उसने आप से कितनी वफा की बहुत बहुत जो किया तुम मुझे अब और कुछ कहना भी नहीं है मैं खुद जाओंगा अपनी भाबी को लाने उनको मनाने क्योंकि मैं जानता हूं कि इस घर में उनकी जजबात की किसी को ना कोई परवाय ना कोई कदर मैं खुद जाओंगा अपनी भाबी को मनाने ये सब हो क्या रहा है इस घर में और यह सब कुछ तुम्हारी वज़ा से हो रहा है। हमाम, आपको इसना रुहेल को डाटना नहीं चाहिए था। क्या करूँ, रोज एक नया तमाशा शुरू हो जाता इस घर पे। चलो हादियो, चलके नाश्ता करें। आप कर ले नाश्ता। मुझे नहीं करना। हरे, अब आप कहां जा रहेंगे। जा के देखो शहर यार को, यह वागई ना चला जाए सना के पीछे। है, मैं तो जा के नाश्ता करूँ, मेरी कौन सी भूकड़ता आल है। रुहेल, इस अब क्या कर रहे हैं आप। मैं समझा नहीं। यही, के सना के इस घर से जाने में जितना आथ मेरा है ना, उतना इक तुम्हारा भी है। आप मुझे इल्जाम दे रहे हैं। मैंने कभी भी आपसे कोई वादा नहीं किया। हर बात कहने की नहीं होती। और तुमने जो कुछ किया है ना, उसका यही नतिजा होना था। अच्छा तु आप यह कहना चाहते हैं। कि इस घर में, जो कुछ कियोओरा भी मीरी वज़े से हो रहा है। मैंने प्रपोस किया आपको हाँ तुमने नहीं क्या मैंने तुम्हे प्रपोस किया था। लेकिन मैंने कोई गुना तो नहीं किया था... आपके लिए मामूली सी बात होगी, लेकिन आपकी इस बेवफाई की विजए आपकी बीवी घर चोड़के चली गई है और आप है के, आपर जरा सभी असर नहीं हुआ, और आप फिर भी असी बाते कर रहे हैं तो क्या करूँ मैं? बोलो हादिया क्या करूँ मैं? चुप चाओ तुम्हारे जमा सुंदार हुए तुम जान बोच कर मेरे करेब हैं और जब मैं तुम्हारी बातों में उलजगा तुम इतनी असानी से अपना दामून छड़ाना चाती हो साना कि इस घर से जाने में जितना मैं जिम्हार हुँ न उतनी जिम्हार तुम भी हो अगर तुम्हें मुझेंच में एंटरस्टनी था तो फिर वह सब कुछ क्या था मेरे ओफिस में आना, मेरे सब लंच करना, डिनर करना, वह महबदरई बाते करना क्या थे सब के पीछे मुच्छे हाँ हाँ ठीक है, मैंने आपके सब लंच की और डिनर भी किया मैं सना को अकेला नहीं छोड़ूंगी अगर सना इस घर से मेरी हो जैसे गई है तो मैं खुद जाकर उसको लेकर आऊंगी शेहर यार शेहर यार बेटा रुको तो सही मेरी बात तो सुनो अब कहने को बाकी क्या रहेगे बाबा तुमने हमेशा सना की बात मानी और हमेशा उसे मुझपे फौक्यत दी मैंने कभी बुरा मनाया हाला के मां तो मैं हूँ तुम्हारी तुम मेरी बात नहीं मानोगे अब एक बार मांगे मैं अपनी जान देलूगा नहीं बेटा थे ऐसे मत को बस ये मैं ये चाहती हूँ के तुम कहीं न जाओ मेरे पास रहो ये मामलाब सना और रोहेल का है वो अपस में मिलके तैक कर लेंगे नहीं मामा मैं जानता हूँ कि भाई कभी अपनी जिद नहीं छोड़ेंगे और मैं भावी के अना को ठेस नहीं पहुंचाना चाहता क्या नहीं क्या सना भावी ने इस घर के लिए हम सब के लिए और क्या सिला दिया भाई ने अगर यही सिला देना था उनकी महबबत का तो इससे तो बेतर तो उन्हें घर से निकाल देते कम मैं जानता हूँ कि वो कभी आपकी बात नहीं टालेगी और आपके कहने पर वापस भी आ जाएंगी लेकिन क्या आप उनका खोया हुआ इतभार वापस ला पाएंगी अब तुम क्या चाते हो कि हम सब मिलके उसके पाउं पढ़ जाएं अखिर रोहेल ने ऐसा क्या गुना किया है दूसरी शादी उसका हक है और भाबी का हक बस कर दे मामा बस कर दे भाई का सिरफ यह हक नहीं कुछ फर्ज भी है ये मर्द अपने हक की बात करते हैं अपने फर्ज क्यूं भूल जाते हैं कुछ भी हो जाएं मैं भाबी को इस हाल में अकेला नहीं जूड़ सकता तो बेटा मैं अकेली रह जाओंगी अब अकेली का हूँ आपके पास आपकी बेहन है आपका बड़ा बेटा है और अब दुखा दिया भी मैं भाबी को मना कर भाचा दौब इसाज़ मुझे लिए तौगी जाएं मुझे लिए तौगी जाएं शेयार मैं भी अब के साथ चलूँगी तुम कैसे जा सकते हैं मेरे साथ लेकिन क्यों मुझे भी सना के पास जाना है बलके मेरे सना से मिलना ज्यादा ज़रूरी है ताके हमारे बीच में जो मिस्स अंडरस्टैनिक होगी है मैं इसे दूर कर सकूँ हमें तुमारे किसी भी अइसान की कोई जूरत नहीं यहा दिया मैं अपनी भावी को खुद मना सकता हूँ मैं बस इतना कहूँगा कि जो भी हुआ बहुत बुरा हो शेहर यार नहंदगी में सब कुछ किसी वजा से होता है खलत होता है ताके हम सही की कीमत जान सकें अब प्लीज शेहर यार मेरा यकीन माने इसमें मेरा कोई कसूर नहीं है मैंने और भावी ने खुद तुम्हें और भाई को देखा ता कल राजशत पर कभी-कभी आँखो देखा भी हकिकत नहीं होता है अच्छो तो पर तुम बताओ क्या हकिकत बताओ मैंने रोहेल से कोई वादा नहीं किया शादी का आतानी क्यों वो इस खलक फैमी का शिकार हो गए है मैंने से शादी नहीं करूंगी और मैं यही बता चुकी हूँ और यही बात मैं साना को बताना चाहते हैं आके मेरे वज़े से उनका घर खराब ना हो कुछ भी हो मैं तुम्हे अपने साथ में ली जाओगा ठीक है पर, मैं खुद ही चली जाओगी मैं इस ग्रिट में नहीं रह सकती है कि मेरे वज़े से किसी का घर खराब हो जाए और तुम्हारी अम्मी क्या वो जानती है कि तुम मेरे साथ जाना चाहती है उन्हें पर देख लूँगी यह मेरे मसला है आप जाए मुझे देर वरी